ओके गाइस तो सैमसंग ने एस 21 FE 5G स्मार्टफोन के लिए मार्च 2024 का लेटेस्ट सिक्रेटी पैच अपडेट जो है वो रिलीस कर दिया है तो आज की इस नहीं वीडियो में मैं आप से बात करने वाला हूं इस अपडेट के बारे में क्या कुछ इंप्रूब्मेंट्स और च अंत तक देखते रहेगेगा वहीं पर वीडियो में कुछ भी पसंद आती हो तो लाइक स्यर एंड सस्क्राइब जरू कर लेना तो चली वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों इस किन पर देख पारे होगे कि सैमसंग ने एस 21 FE 5GA स्मार्टफोन के लिए मार्च 2024 की लेटेस्ट सिक्रेटी पैच अपडेट जो है वो रिलीस कर दी है बात करें इसके अपडेट पाइल के बारे में तो 237.24 MB की अपडेट फाइल दी गई है तो गाइस यहां पर एस्पेक्ट कर सकते हैं कि कुछ खास चेंजेश वो नहीं किये गए क्यूंकि यह एक सिक्रेटी पैच की अपडेट है वैसे यहां पर चेंज लोग के बारे में बात करें तो सिक्रेटी पैच को इंप्रूफ किया गया है डिवाइस के स्टैबिटी को डिवाइस के परफॉर्मेंस को इंप्रूफ किया गया बक्स फिक्स के गया है और नए पुराने फीचर्स को यहां पर इंहांस करने की कोशिस की गई है बाकी इस अपडेट में कोई भी मेजर चेंजेश वो है वो नहीं किया गया बस माइनर माइनर सी चेंजेश वो है वो म मिलने वाली है बताया चाहरा है कि इसी मार्च मंद के एंड में चाइना के अंदर और भी कुछ यूरोपियन कंट्रीज हो गया उसके अंदर जो है वो सैमसंग अपने स्मार्टफोन के अंदर 126.1 की अपडेट रिलीस करने वाला है यहां पे अप्रेल मन्त में जो है वो सैमसंग के काफी सारे फ्लेक्स बेस स्मार्टफोन के अंदर इंडिया में भी अपडेट मिल जाएगी तो उसी बेसेस पे हम कह सकते हैं कि स्मार्टफोन जो है वो एक इंटरी लेवल का फ्लेक्स बेस स्मार्टफोन है तो उसमें अपडेट जो है वो यहां पे अप्रेल मन्त के अंड में देखने के लिए मिल सकती है अब देखते हैं यहां पे सैमसंग वाले क्या करते हैं और कुछ भी इंफॉर्मेशन आती तो मैं आप लोगों को इंफॉर्म कर दूंगा उसके लिए आप लोग चैनल सस्क्राइब करके बेल नोरिफिकेशन प्रेस करके ज़रूर रख लीजिगा तो आज की इस नहीं वीडियो में बस इतना है मिलते हैं नहीं वीडियो में तब तक के लिए जैहीं बंदे मात्रम